मेरी उमर 40 साल की है, मुझे 40 दिन पहले COVID-19 हुआ था, अब मेरा CRP और ये असार बढ़ गया है ऐसा क्या हो गया? A. नई विमारी आ रही है, उससे भी वर सकता है B. आपका इंफ्लमेशन वापिस आ गया है इसका मतलब ये नहीं है कि COVID-19 वापिस आ गया है पोस्ट कोविट फेज में 9 दिन से लेके 120 दिन तक रीकरेंट एपिसोर्ट कोविट-19 में इंफ्लमेशन के आ सकते हैं तो पोस्ट कोविट फेज में आपको इंफ्लमेशन के आ सकती है जिसमें ESR, CRP बढ़ जाता है इसका मतलब नहीं है कि वाइरस दुबारा आ गया है जैसे चिकन गुनिया में एक बार आर्थराइटिस खतम हो जाए तो एक साल तक आपको आर्थराइटिस के अटैक आ सकते हैं उसी प्रकार से COVID-19 में 40 दिन के बाद में भी आपको इंफ्लमेशन के एपिसोड आ सकते हैं यह immunological reactions होती हैं जिसके कारण से inflammation वापिस आ जाता है इसलिए इसको immuno-inflammation बोलते हैं क्योंकि यह intermittently आ सकता है नमस्कार